दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा rose flower plant की केयर आप लोग समर सीजन में कैसे करेंगे, यानी कि summer care of rose flower plant in cinder media. Cinder media में लगा हुआ rose flower plant की केयर आप लोग समर सीजन में गर्मी के टाइम में कैसे करेंगे। अभी धीरे धीरे करके टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होते जा रहा है, लेकिन हाई टेम्परेचर होने के बाद भी rose flower plant को कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अगर पानी मेंटेन कर सकते हैं, इनकेस आप अगर पानी मेंटेन नहीं कर पाएंगे तब आपके rose flower plant काफ़ी अच्छा नहीं होगा। देखिए मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये जो rose flower plant है, ये rose flower plant में ऊपर भी ग्रोथ है। देखिए बर्ड्स आ रहा है और ग्रोथ है, ये फ्लावर खिल चुके हैं। लेकिन क्या करना है, छोटे-छोटे कुछ काम करना है। जहां पर फ्लावर खिले हैं इसको तोड़ देना है, या पांच पत्ते जहां पर है दो पांच पत्ते के बीच में से आपको कट कर देना है। मैं कट जरूर कर दूंगा, अभी तो मैं तोड़ देता हूँ क्योंकि ये बहुत अच्छा नहीं लग रहा है। और एक है, देखिए ये मैंने तोड़ दिए है। और जैसे भी अभी ग्रोथ आएंगे ऐसे ग्रोथ को आप बरकरार रखिए। ये देखिए ये ग्रोथ, वो अंदर से देखिए, ये अंदर भी ग्रोथ है, देखिए सभी जगह पर ग्रोथ है और नीचे से तो ग्रोथ है ही है। ये देखिए, ये देखिए आप भी क्या करेंगे, एक चीज मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। ये देखिए नीचे से आए हैं ये ब्रांच और एक बेसल शूट्स भी आ रहा है नीचे से, ये देखिए और भी कुछ शूट्स आएंगे। देखिए ये इसकी अभी फुटाव होना स्टार्ट हुआ है, ये देखिए, और ये भी फुटाव होना स्टार्ट हुआ है। ऐसे करके कुछ ब्रांचेस और भी आएंगे। ये जो एक ब्रांचेस आए हैं ये एक्चुअली बेसल शूट्स नहीं है, ये साइड ब्रांच है। साइड ब्रांच लेकिन काफी ज्यादा लंबा नहीं हुआ है, लेकिन इसमें मल्टीपल ब्रांचेस आए हैं। तो हम क्या करेंगे, ये जो बर्ड्स है इस बर्ड्स को नहीं रखेंगे, इस बर्ड्स को डिसबर्ड कर देंगे। देखिए मैंने डिसबर्ड कर दिए, क्यों कर दिए? क्योंकि ये बाकी जो बर्ड्स है और ब्रांचेस है ये सबके साथ और भी मल्टीपल ब्रांचेस है। देखिए एक ब्रांच में मल्टीपल ब्रांचेस है और मल्टीपल बर्ड्स है। इसमें जब कलर आएगा इसका मैं डिसबर्ड करूंगा, इसमें कलर आएगा, जितने बर्ड्स में कलर आएंगे डिसबर्ड कर दूंगा। तो धीरे धीरे करके मल्टीपल ब्रांचेस थोड़ा सा हाइट लेकर आएगा और ऊपर तक आ जाएंगे। मेरे फ्लावर plant की जो हाइट है वो हाइट को ये मेंटेन कर लेगा। और ब्रांचेस भी एक ब्रांच से कम से कम one two three four five, पांच ब्रांच कम से कम मिलेंगे तो बुशी होगा। इसलिए अभी हम इसमें कोई भी फ्लावर नहीं लेंगे इस ब्रांच में कम से कम। ऐसे करके हम हमारी फ्लावर plant की हाइट बढ़ा लेंगे और बुशी भी बना लेंगे।
अब मैं सबसे पहले बात करूंगा, ये जो न्यू न्यू टिप्स आ रहा है, अभी भी यहाँ से टिप्स आएंगे, हो सकते है ये लॉन्ग ना जाए, ये लॉन्ग जाए, ऐसे करके ये जो न्यू टिप्स है, नए नए टिप्स है, और नीचे मैंने बेसल शूट्स दिखाया है, या जो छोटे छोटे फुटाव हो रहा है, और एक बार दिखा देते हैं तब आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए, ये नया फुटाव, ये देखिए ये नया फुटाव, इट मीन्स यहाँ से जो भी ब्रांचेस आएंगे, ये ब्रांचेस या बेसल शूट्स आपको प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। कैसे प्रोटेक्ट करेंगे? कॉन्फिडोर वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के आप आपके Rose flower plant के ऊपर हफ्ते में एक बार जरूर स्प्रे करें। स्प्रे करते समय ध्यान रखिए, स्प्रे इसके ऊपर भी आए, इसके ऊपर भी आए, इसके ऊपर भी आए। इट मीन्स पूरे plant में जितने भी नोट्स होता है, देखिए पूरे नोट्स के ऊपर बहुत अच्छा से स्प्रे होना चाहिए, पूरे plant के ऊपर स्प्रे होना चाहिए। मैं पीछे से और थोड़ा सा दिखाऊंगा, देखिए ग्रोथ कितनी शानदार है। समर चल रहा है, अप्रैल मंथ है, इसके बाद भी Rose flower plant की जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छा है, और ये फ्लावर plant धीरे धीरे करके अगले विंटर तक काफ़ी ज़्यादा बुशी हो जाएगा। फंजीसाइड आप कब देंगे? फंजीसाइड आप रिडोमिल गोल्ड दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें दस दिन अंतर से एक बार, और नहीं तो एजोजोल लिक्विड फंजीसाइड है वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, आपको डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट देगा। ये फ्लावर plant को अभी फंगस की अटैक नहीं लगना चाहिए। इस टाइम ध्यान रखिएगा, mites, it means spider mites की काफ़ी ज़्यादा अटैक होता है। अगर ऐसा देखे तो आप ओबेरॉन वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट देगा। अगर ओबेरॉन परचेज नहीं कर पा रहा है तो ओ माइट लीजिए। ओ माइट आप 0.75 M L पर लीटर water spray करें, तब भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। हफ्ते में एक बार करना है, ध्यान रखिएगा। अब चलिए मैं fertilizer दे देता हूँ। fertilizer में हम क्या-क्या दे सकते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो हम fertilizer देंगे और इसके बाद और क्या-क्या चाहिए पड़ेगा, क्या-क्या करना है, सब कुछ आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करूंगा। ये देखिए, fertilizer हमेशा हम देते हैं Green Garden की special rose mix fertilizer NPK one is to two is to two. आज मैंने पूरे GARDEN में fertilizer दिए तो मेरा जो कंटेनर है बिल्कुल खाली हो गए। ये देखिए वन ग्राम, ये मेरा जो स्पून है वन ग्राम की है। और हम क्या करते हैं, सबसे पहले ये मीडिया में पानी डाल देते हैं। चलिए पहले मैं पानी डाल देता हूँ, पानी लेके आते हैं। ये देखिए मैंने पानी लेकर आए हैं और यहाँ पर हम डाल देंगे ऐसे करके, चारों साइड से थोड़ा सा घुमा के डालेंगे। मैं तो मोटर से पानी देता हूँ।
ये हमने पानी डाल दिया, देखिए 1250 ml पानी आते हैं मेरे ये मग में और मैंने एक मग पानी डाल दिए हैं और धीरे धीरे करके नीचे की ओर बैठेगा और ये जो ड्रेनेज होल है यहाँ से पासेस होगा। ये देखिए एक्स्ट्रा वाटर पासेस होना स्टार्ट हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो fertilizer है ये fertilizer Green Garden की special rose mix fertilizer, summer होने के कारण अभी एक ग्राम क्वांटिटी में देंगे, इससे ज़्यादा नहीं देंगे क्योंकि टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई है। अगर विंटर या रेनी सीजन होता तो इसका डोज और भी बढ़ा सकते थे। चारों साइड में हम ऐसे करके बिखेर देंगे ये जो fertilizer, ये fertilizer. इसके बाद हम क्या करेंगे, Rose flower plant को पहले नहला देंगे। चलिए मैं पहले नहलाता हूँ, इसके बाद बाकी और क्या-क्या करना है सब कुछ मैं आप लोगों को शेयर करूंगा। ये देखिए ऐसे करके मैं Rose flower plant को बहुत अच्छा से नहला देंगे, बहुत ही अच्छा से शॉवरिंग कर देंगे। कुछ पानी क्या होगा, ये मीडिया में जाके गिरेगा और मीडिया में जैसे गिरा है और देखिए ये बिल्कुल डिजल्व हो चुके हैं fertilizer और हमारे फ्लावर plant को ये fertilizer मिलना भी स्टार्ट हो जाएगा तुरंत। ये देखिए मैंने नहला दिए हैं। ऐसे ही करके आपको आपके Rose flower plant को शॉवरिंग करना है, नहलाना है। ये देखिए बहुत अच्छा से नहलाएंगे। Rose flower plant को नहलाने से क्या होता है, ये जो fertilizer है धीरे धीरे करके नीचे की ओर बैठ चुके हैं और हमारे Rose flower plant को मिल जाएगा। जो भी fertilizer हमने दिए हैं, ये fertilizer की कोई भी साइड इफेक्ट हमारे Rose flower plant के ऊपर बिल्कुल भी देखने को नहीं आएगा और हमारी फ्लावर plant की लीफ फ्रेश रहेगा। देखिए मेरे Rose flower plant की जो लीफ है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छा फ्रेश है और plant कितने शानदार लग रहा है देखने में। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट हम स्प्रे करेंगे हफ्ते में एक बार। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट में आप स्प्रे करेंगे Rexolin Cxk 1 ग्राम एक लीटर पानी में मिला के बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। कोई भी फोलियर स्प्रे होगा, एक स्प्रेडर जिसको चिपकू कहते हैं, स्टिकर कहते हैं, आप 0.5 ml पर लीटर वाटर मिलाकर स्प्रे करें, अच्छा रिजल्ट देगा। पीजीआर आपको अभी इसके बिल्कुल भी नहीं करना है। पीजीआर में हम क्या देंगे, पीजीआर हम देंगे आज मिराकुलान स्प्रे करेंगे, 1 ml पर लीटर वाटर स्प्रे करेंगे। अगले 7 दिन बाद सुपर सोनाटा 1 ml पर लीटर वाटर। और क्या क्या fertilizer देंगे, आज हमने जो fertilizer दिए हैं ये fertilizer के अलावा मैं NPK 13 40 13 1 ग्राम ये मीडिया के ऊपर देते हैं और देने के बाद जैसे मैंने नहलाया ऐसे नहला देते हैं हफ्ते में एक बार। हफ्ते में एक बार ह्यूमिक एसिड 1 ग्राम या 1 एम एल 1 लीटर पानी में मिला के मीडिया में हम दे देते हैं जितना ज़रूरत है। अभी हम मैंने 1250 एम एल दिए हैं, ऐसे ही लगभग 1250 एम एल या 1 लीटर तक मैं दे देता हूँ। ये हफ्ते में एक बार देते हैं, एक बार 13 40 13 देते हैं। आपके पास 13 40 13 नहीं है तो आप 12 61 0 यूज कर सकते हैं।
बाकी दिन एक दिन देते हैं हम Acidic water. आप फिर पूछोगे Acidic water हम कैसे तैयार करेंगे, कैसे बनाया जाता है, उसका एक लिंक ऊपर आई बटन में दे दिया, आप देख लीजिए उस वीडियो को। Acidic water तैयार करें, आप हफ्ते में एक बार Acidic water दीजिए। जिस दिन मैं Acidic water देता हूँ उस दिन इसको मैं कोई भी fertilizer नहीं देता हूँ। हफ्ते में जितने दिन बचे हैं पूरे हफ्ते मैं देता हूँ NPK one is to two is to two. मान लीजिए एक दिन ह्यूमिक एसिड, एक दिन तेरह चालीस तेरह और एक दिन चला गया आपका Acidic water, ये तीन दिन चले गए। बाकी चार दिन जो बचते हैं, बाकी चार दिन हम देते हैं NPK one is to two is to two. ऐसे करके आप fertilizer दीजिए, आपको डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कोई भी क्वेरी है दोस्तों आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कीजिए, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। उम्मीद करूंगा आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.